Hello friends, welcome to my channel food with sisters. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ट्रेंडिंग एंड viral recipe. जी हाँ दोस्तों, मैं आपके लिए लेकर आई हूँ popcorn momos की रेसिपी, जो कि आजकल दिल्ली में बहुत ही वायरल हो रही है। तो मैंने सोचा क्यों नहीं अपने दोस्तों के साथ ये रेसिपी भी शेयर कर लूँ और ये बनाने बहुत ही आसान है और उतनी ही टेस्टी भी। यहाँ मैंने popcorn momos के साथ मोमोज़ की चटनी की रेसिपी भी शेयर कर रही हूँ। चलिए दोस्तों, इसे बनाना शुरू करते हैं। popcorn momos बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बड़ा बर्तन लिया है। अब इसके लिए सबसे पहले मोमोज़ का डो लगाएंगे, जिसके लिए मैंने एक बर्तन में दो कप मैदा लिया है। मैदा लेने के बाद इसमें ना मैंने कोई मैदा यूज़ करा है, ना ही मैंने कोई ऑयल डाला है और ना कोई बेकिंग पाउडर या सोडा डाला है। इसे हम नॉर्मल पानी से आटा गूँधेंगे। जी जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है, जो मार्केट वाले मोमोज़ होते हैं उसमें नमक नहीं पड़ता है और ना ही कोई ऑयल पड़ता है। और ये देखिए, मैंने पानी डालते हुए एक आटा तैयार कर लिया है और इसको ना ज़्यादा मैंने सॉफ्ट रखा है और ना ही ज़्यादा ही मैंने एकदम टाइट आटा गूंदा है। अब हम इसे ढक के साइड से रख देंगे। चलिए अब हम इसकी स्टफिंग बनाते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम के समथिंग पनीर लिया है और उसे मैंने ग्रेट कर लिया है। पनीर को ग्रेट करने के बाद इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है और उसे भी मैंने चॉप कर लिया है। प्याज की क्वांटिटी मैंने थोड़ी ज़्यादा रखी है और इसके बाद मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च ली है और शिमला मिर्च को भी मैंने छोटा छोटा चॉप कर लिया है और उसे भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। शिमला मिर्च डालने के बाद यहाँ पे मैंने वन अपॉइंट फोर कप गाजर ली है, उसे भी मैंने ग्रेट कर लिया है। इसके बाद हम कुछ मसाले मिलाएंगे, जिसमें मैंने half teaspoon black pepper powder, Ajinomoto half teaspoon और हाफ टी स्पून ही मैंने इसमें चिली फ्लेक्स मिलाए हैं और वन टीस्पून मैंने इसमें ऑरिगेनो मिलाया है और सॉल्ट टू टेस्ट ऐड किया है। सॉल्ट डालने के बाद इसमें मैंने एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाला है, वन टेबल स्पून बटर, जिससे इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ये जूसी भी रहते हैं। और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लीजिए हमारी popcorn momos की स्टफिंग बन के तैयार हो गई है। चलिए अब हम मोमोज़ बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए हमने जो आटा मार के रखा था उसे हम कुछ सेकंड के लिए फिर से गूँथ लेंगे। और देखिए कितना अच्छे से आटा तैयार हो गया है। अब मैंने यहाँ पे एक बड़ी लोई ली है। अब उस बड़ी लोई को लेने के बाद मैंने हाथों से उसे रोल कर लिया है। अब हम थोड़ा सा सूखा मैदा लेंगे और उसे भी फ्लोर पर डस्ट कर लेंगे। मैदा डस्ट करने के बाद यहाँ पे जो हमने लोई ली थी उसका ही बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। यहाँ मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ एक साइज़ के मोमोज़ बनाने का और जल्दी मोमोज़ बनाने का। अब देखिए मैंने इसको बेलते हुए एक बड़ी सी शीट तैयार कर ली है और आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि शीट जो है वो बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए और ना एकदम ज़्यादा पतली होनी चाहिए। अब यहाँ मैंने एक गिलास लिया है और उसे इसके एक सर छोटे छोटे सर्कल काट लिए हैं। और देखिए इस तरह से हम एक बार में लगभग 10 से 12 मोमोज़ आसानी से बना लेंगे और एक साइज़ से मोमोज़ बन के तैयार होंगे। अब जो मैदे का एक्स्ट्रा पार्ट है वो हम निकाल देंगे और देखिए ये एक बार में हमारी कितनी सारी जो पूड़ी हैं वो बन के तैयार हो गई हैं।
अब मैदे का जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो मैंने हटा लिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें इसके मोमोज़ कैसे बना के तैयार करने हैं। और देखिए जो लोई है वो ना ज़्यादा पतली है और ना ज़्यादा ही मैंने मोटी रखी है। इसी तरह से हम जो सारी पूड़ियाँ हैं वो बेल के रख लेंगे और जो हमने स्टफिंग बनाई थी उसे हम एक पूड़ी लेंगे और उसके बीचों बीच में स्टफिंग रखेंगे। ये popcorn momos हैं तो साइज़ में छोटे रहते हैं, इसलिए मैंने स्टफिंग थोड़ी ही ली है। अब यहाँ पे मैं देखिए जिस तरह से मोमोज़ को फोल्ड कर रही हूँ आपको वैसे ही इसे फोल्ड करना है। अंदर की तरफ पिंच करना है और साइडों को जोड़ना है। और देखिए इसी तरह से जो मोमोज़ हैं वो सारे बन के तैयार हो गए हैं और शेप देखिए कितनी अच्छी आई है। इसी तरह से मैंने सारे मोमोज़ बना के रख लिए और ये बनाने में उतने आसान भी। मैं आपको फिर से बताती हूँ इसको कैसे बनाना है। अंदर की तरफ पिंच करना है और साइड को जोड़ना है, फिर अंदर की तरफ पिंच करना है और साइड्स को जोड़ना है। और लीजिए हमारे इसी तरह से सारे मोमोज़ बन के तैयार हो जाएंगे और ये बनाने में उतने आसान भी हैं। आप यकीन मानिए फ्रेंड्स, अगर आप ये बच्चों को बना के खिलाएंगे उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। इसी तरह से हम सारे मोमोज़ बना के रख लेंगे। अब हम इन मोमोज़ को स्टीम करेंगे। यहाँ पे मैंने स्टीमर का यूज़ नहीं करा है। मैंने मोमोज़ को स्टीम करने के लिए एक बड़ा बर्तन लिया है और उसमें मैंने पानी डाला है। पानी डालने के बाद एक मैंने जाली ली है जो उनकी नॉर्मली घरों में सब जगह मिल जाती है। इसके बाद हम उसे ऊपर हल्का सा ऑयल लगा देंगे और उसे कवर कर देंगे। और तीन से चार मिनट के बाद देखिए इसमें अच्छे से स्टीम बन गई है। अब हमने जो मोमोज़ बनाए थे वो हम एक एक करके इसमें प्लेस कर देंगे। और देखिए लग रहे हैं ना कितने क्यूट से छोटे छोटे मोमोज़। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे आठ से दस मिनट तक कवर करके रख देंगे। जब तक हमारे मोमोज़ स्टीम हो रहे हैं तो हम दूसरी तरफ चटनी बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने एक पैन में एक गिलास के समथिंग पानी लिया है और यहाँ मैंने चार टमाटर लिए हैं जिसे मैंने बड़े-बड़े साइज़ में काट लिया है। अब हम इसे उस पानी में डाल देंगे। फिर इसका मैंने दस से बारह लहसुन की कलियाँ ली हैं, वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। लहसुन की कलियाँ लेने के बाद मैंने सात से आठ सूखी लाल मिर्च ली है और फिर यहाँ मैंने सीक्रेट इंग्रेडिएंट हरे धनिए के डंठल लिए हैं और उसे हम रख के चार से पाँच मिनट तक बॉईल करेंगे। यहाँ मैंने मीडियम फ्लेम पर इसको बॉईल करा है और हमें इसे तब तक बॉईल करना है जब तक कि जो हमारे टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाएं। और देखिए टमाटर भी देखिए कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, इसका छिलका भी अलग हो गया है। अब हम इन सारे इंग्रेडिएंट को एक जार लेंगे और उसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे और जार में ट्रांसफ़र करने के बाद इसे हम साइड से रख देंगे। और जब ये सारा मिक्सर ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसे पीसेंगे। आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपको इसे गर्म नहीं पीसना है। हमने उस मिक्सचर को पीस लिया है। अब यहाँ मैंने दूसरी तरफ एक पैन में वन टेबल स्पून ऑयल लिया है और हमने जो टमाटर, लहसुन और जो मिर्ची पीसी थी वो मिक्सचर हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। वो मिक्सचर ट्रांसफ़र करने के बाद यहाँ मैंने गैस को लो कर दिया है। अब हम इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। दो से तीन मिनट तक पकाने के बाद यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स करा है। पानी मिक्स करने के बाद यहाँ पे एक इसकी मैं स्लरी बना लूँगी और इसे मैं इस चटनी में मिक्स कर दूँगी। इससे जो हमारी चटनी है वो गाढ़ी बनेगी और जैसी आपको मार्केट में मिलती है वैसा ही इसमें टेक्सचर आएगा। अब हम इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपको इसे लगातार चलाते रहना है, जिससे कि इसमें कॉर्नफ्लोर की लम्स ना पड़ जाए। अब इसके बाद मैंने इसमें सॉल्ट टू टेस्ट ऐड करा है और सॉल्ट ऐड करने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और सॉल्ट मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने विनेगर ऐड करा है। यहाँ पे विनेगर लगभग मैंने वन टेबल स्पून के समथिंग ऐड करा है। और विनेगर ऐड करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और लीजिए हमारी मार्केट स्टाइल मोमोज़ की रेड चटनी बनके तैयार है। और देखिए, देखने में लग रही है ना कितनी स्पाइसी और देखिए इस पर कलर कितना अच्छा आया है। अब हम इसे साइड से रख देंगे और देखिए, आठ से दस मिनट के बाद हमारे जो मोमोज़ हैं वो अच्छे से स्टीम हो गए हैं। और लीजिए हमारे दिल्ली के वायरल और trending popcorn momos बन के तैयार हो गए हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। लग रहे हैं ना देखने में एकदम दिल्ली के viral popcorn momos. और यकीन मानिए आपको टेस्ट भी उससे ज़्यादा बढ़कर ही मिलेगा। अगर आप इन मोमोज़ को एक बार बना लेंगे तो बाहर के मोमोज़ खाना ही भूल जाएँगे। यहाँ मैंने मोमोज़ की स्टफिंग में अजीनोमोटो यूज़ करा है। अगर आप चाहें तो उसे स्किप भी कर सकती हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आपके घर में अजीनोमोटो खाया जाता है तो आप उसे यूज़ करें, वरना आप उसे स्किप कर सकते हैं। यहाँ मैंने मोमोज़ की चटनी और मेयोनीज़ के साथ सर्व करा है। अगर आपके घर में कोई किटी हो, पार्टी हो या बर्थडे पार्टी हो, आप ये मोमोज़ सबको बना के खिलाइए। वो आपकी तारीफ़ करे बिना थकेंगे नहीं और वो आपसे पूछेंगे कि आपने ये मोमोज़ कहाँ से लेकर आए हैं। और मैंने सर्विंग भी एकदम मार्केट स्टाइल करी है, तो आप इसको घर पे बनाइए और घर में सबको बना के खिलाइए। अगर आप इसी तरह की और इंटरेस्टिंग रेसिपी जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए।